तो आए स्टार्ट करते हैं बोर्ड मास रूल और सबसे पहले हम लोग समझेंगे order of operation basically बोर्ड मास में हम लोग सिर्फ और सिर्फ यह ही समझते हैं कि order of operation है क्या देखिए अगर एक simple example ले तो पहले हम लेते हैं 10 into 4 plus 2 एक example है और same example लेते हैं 10 into 4 plus 2 अगर हम इस दोनों को solve करें तो हो सकता है आपका result different है जैसे कि देख लिजे 10 into 4 करेंगे तो होगा 40 plus 2 करेंगे तो result आएगा 42 और same to same अगर ऐसे करें इससर फोर प्लस 2 कर लेंगे तो 6 हो जाएगा और फिर बाद में 10 से multiply करेंगे तो हो जागा 60 तो दोनों result आपका different हो गया यानि कि order of operation अगर आप गलत कर रहे हैं तो यह आपका result गलत कर सकता है यानि same question का different answer आ सकता है तो इन सभी चीजों को हम लोग जानेंगे बारिकी से और board mass के किसी भी question में आपको problem होगा नहीं तो basically पहले हमनों जान लेते हैं कि board mass होता क्या है उसकोद हमनों देखेंगे different types of question जो कि आपके सारे confusion को दूर करेगा तेखिए basically आप जान रहे हैं कि board mass का मतलब क्या होता है अगर हम सभी चीजों को separate करें तो बहुत कुछ बात है जो कि आपको अभी समझना बागी है ठीक है देखिए bracket में अपने आप में बहुत कुछ है जिसको अगर आप समझे तो यह आपको बहुत help कर सकता है order क्या होता है confused रहते हैं आप लोग क्योंकि आप समझते है ओफ और ओफ हलाकि यहां पर और भी कुछ है क्या चीज़ है square root है exponent and power है ठीक है और भी नहीं है सिर्फ इसके लाव बहुत कुछ है ठीक है बोड मास जो आप तो अभी तक जानते हैं यह simple बात था बट यहां पर बोड मास के लावा भी एक चीज़ है that is called PEMDAS ठीक है तो PEMDAS और बोड मास बिल्कूल एक दूसर से related है हलाकि PEMDAS इस्तमाल होता है United States of America में that is USA में और हमारे इंडिया में बोड मास इस्तमाल होता है लेकिन दोनों में कोई खास फरक नहीं है छोटा सा difference है इसको हम लोग समझेंगे और एक बात और हम लोग समझ को देखेंगे चलिए तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले में समझेंगे कि आखिर ब्रैकेट कितने तरह का होता है और कौन सा ब्रैकेट पहले आता है देखिए अगर इस ब्रैकेट को देखें हम ध्यान से तो हमारे पास total four types के ब्रैकेट हैंगे जो कि आपका पहला है इसको लाइन ब्रैकेट क्या बोलते हैं द्ध़ेंगे यानि कि जब भी हमको दीखेगा यह लाइन नावरे दो सबसे पहले प्रेफरेंस भीरेंगे इसको क्यों की वोडवास है उसका पर करتे है उसक satisfiesे और उसके बालाद आता है करली व्रैकेट और उसके बाद आता है इन सब ही क बट पहले समझ लिए है तो पहले कि सोप करना है ये आपको अगे उसके बार अधा है इसके अधा о order इस order में आपको दिखेगा स्कॉई रूट अच्छा जी और कई अण ही सत्धा एक hopes रहता ही जाता है और आपको इस बात तो काफ़ी सिंबल था तो बढ़ते हैं आगे और समझते हैं आगे की चीज़ों को देखिए इन तमाम कोस्टन को हम लोग डिसकस करेंगे वन बई वन जो कोस्टन नमबर वन है यह तो काफी भाइरल है यह सब कोई आप देखें भी होंगे टाइट लेकिन अगर इस क हो जाएंगे confused क्योंकि आप बोडमास के सिंबल रूट को फॉडो करेंगे और यहां पर आपको confusion हो सकता है तो उन तमाम बात होंगे बात करेंगे ठीक है आपको कोई confusion रहे गा ही नहीं इस क्लास के बाद राइट और यह सभी question आपके साथ हम डिसकस करेंगे ठीक है तमाम ज जानते हैं बोड़मास में होता है और पर्जेंट करता है ओके दिन आप्टर आता है और इस और में आपका रूट एंड पाउर आएगा तो यह आपका exponent नाम से जाना जाता है इसमें इमडास में उसके बाद डिविजन और इसमें क्या है है मल्टिप्लिकेशन बस एक और चेंज है हमारे में बोड़मास में पहले डिविजन है उसके बाद डिविजन है लेकिन इसमें क्या है पहले मल्टिप्लिकेशन है बाद में डिविजन है हाला क्यों फरक पड़ेगा नहीं अगर आपका concept किलियाग हो तो बिलकुल कोई फरक नहीं पड़ेगा उसके बाद addition, substitution दोनों में same to same है एक बात अभी से आप ध्यान रखिएगा कि जब बात हो किसका division और multiplication का तो यह दोनों parity लेता है यानि दोनों importance है equally important है multiplication और division दोनों equal importance रखता है अच्छा जी और क्या रखता है तो addition और substitution भी equal importance रखता है और इस बात को आप समझेंगे बहुत detail में ठीक है चलिए तो अगर हम बात करें board mask के proper rule को तो अभी तक आप आप जानते हैं कि सबसे पहले सर हम bracket को solve करेंगे उसके बाद order को solve करेंगे उसके बाद हम बात करेंगे division और multiplication का किसका division और multiplication का ठीक है और उसके बात division और multiplication का होगा जब बात addition और substitution का होगा तो आपको preference देना पड़ेगा किसको left to right वाले side को यानि कि आपको हमेशा चलना पड़ेगा left to right ये बात है important इस पर हमनों question discuss करेंगे मजाने वाला है ठीक है मजाने वाला है और आज के बाद से कभी भी आपको confusion रहेगा नहीं ठी यहाँ पर same question है इसको आप दो तरीका से solve कर सकते हैं ठीक है जैसा कि आप board mass के rule को अगर follow करें तो आप जानते हैं क्या जानते हैं बाबू आप जानते हैं सिर्फ बी ओडी एम एस ही होता है ना यानि हमारा पहले division बाद में multiplication अब देखिए same question है इसमें हम अप्लाई करते है इस वाले concept को जो कि आप board mass में पढ़ते हुआ हैं देखिएगा अगर इसको हम solve करें तो पहले division आएगा अच्छा जी तो यह 6 into 5 division पहले होगा ना यानि इस 5 इस 5 इस 5 सो डिवाइड होगा यानि हो गया 5 into 2 क्योंकि यहाँ multiply है ना multiply by 2 5 से 5 cancel result क्या होगा 6 into 1 into 2 result कि आया 12 आप इसको left to right लेगे चलें कैसे left to right कैसे left to right बात important है थोड़ा ध्यान दिजेगा left to right अगर लेगे चलें तो क्या होने वाला है देखिएगा पहले हम left से solve करने start करते हैं 6 into 5 करेंगे तो result कितना आएगा 30 आएगा left से start कि है ना तो 6 into 5 30 होगा ओके ठीक है इसको 5 से divide करना है मतलब 5 से divide करेंगे फिर क्या करेंगे into 2 है तो छोड़ देते हैं result कितना आएगा इसका इसको divide करेंगे 6 into 2 result कितना है 12 तो क्या कोई फरक पड़ा किया कोई फरक पड़ा किया दोनों result तो same है यानि कि आपको एक बात अभी समझ में आया कि sir अगर multiplication और division रहे division या multiplication रहे तो हम हमेश लेक्ट राइट चलेंगे तो कभी भी हमारे रियल्ड गलत नहीं होगा और लास्ट में आपको एक question रिखाएंगे जहां पर आप 100% confused भी होंगे और उसके बाद आप sure हो जाएंगे कि हम हमेशा लेक्ट क्यों operate करेंगे कि order of operation अगर आपको समझ में आ गया है तो फिर मजाने वाला है ठीक है फिर मजाने वाला है otherwise आप हमेशा confused रहेंगे आगे बढ़ते हैं देखिए यह पहला question viral question ठीक है इसको हम बोले है आपको बताएंगे क्यों भारण हुआ था ठीक है आपको बताएंगे हम क्यों भारण हुआ था question मजाने वाला है ठीक है उसके बाद हम लोग one multiplication यह दोनों पारेटी सेम होता है इस दोनों का पारेटी क्या होता है सेम होता है यानि दोनों equally important है और addition और subscription यह भी दोनों equal importance है राइट चलिए आगे पढ़ते हैं आगे पढ़ते हैं पहले बाद को सॉल्व करेंगे ठीक है देखिए का मास के रूल के अनुसार आप जानते क्योंकि ब्रेकेट ओपेन होगा तो मल्टिप्लाई होगा सिंपल सा बात है अच्छा अब क्या डिभाइड करेगा क्या डिभाइड करेगा क्योंकि बोड मास में पहले डी आता है फिर एम आता है तो देखिए जी क्या होने वाला है इसको हम डिभाइड करेंगे तो six by two into three that is three into three result कि नाए nine तो क्या आप एक बात ध्यान दिए क्या आप एक बात ध्यान दिए क्या कि sir यहां पर भी आपने किस order को follow किया है तो यह order था left to right ठीक है पहले क्या किया गया है डिभाइड किया गया है देखिए यह तो आपका importance है क्योंकि पहले bracket को solve करना है तो bracket को solve करेंग करेंगे लेकिन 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 उसके बाद किस वे में चलना है तो left to right चलना है आप यहां पर अगर आप right to left चलेंगे कैसे right to left तो आपका result गलत आ जाएगा कैसे देखिएगा देखिएगा कैसे गलत होगा और यहीं रिजन था इसको भार्याल कराने का देखिएगा अगर इ और 6 को 6 से डिवाइट करेंगे तो result आएगा 1 तो हो गयाना confusion अरे हो गयाना confusion इस confusion से दूर रहना है तो एक बात बस भ्यान रखना है क्या हम हमेशा जब multiplication और division रहे तो हम चलेंगे left to right अच्छा अगर बीच में addition आ जाए तो क्या करेंगे तो इसके उपर हम बात करेंगे लिजे और देख लिजे ध्यान से ठीक है क्योंकि यह चीज हम पहले भी बता चुके है next अगला question अगला question है देखिए आगया बात वहीं वाला कि बाबू बोड मास को follow करोगे या फिर left to right चलोगे आपके उपर है ठीक है चलिए सब कुछ बता चुके हैं solve करते हैं तो पहले हम left to right चलेंगे तो अर्थार इस 36 को हम 6 से divide करेंगे उसके बाद 3 प्लस का 2 अच्छा तो यह कितना result आएगा 6 6 into 3 plus 2 that is 18 plus 2 is equal to 20 तो result किता आया है 20 आया है काफी simple question था यह तो काफी simple question था लेकिन इस तरह के question को अगर आप practice करेंगे तो गुड़ मास में कभी भी गलती नहीं ह होगा अच्छा अगरा question same to same is question को देखिएगा क्या change हुआ है यहाँ पर plus कर दिया गया यहाँ पर क्या था multiply था ठीक है यानि order of a present change हो रहा है देखिए अगर हम solve करेंगे तो पहले तो करेंगे left to right चलेंगे अच्छा ठीक है देखिएगा 36 को हम divide करेंगे 6 से divide करेंगे पहले कर लेते हैं अच्छा plus 3 into 2 देखिए यहाँ left to right चलिए यहाँ right to left चलिए यहाँ पर क्या different हो रहा है क्योंकि बीच में plus का sign आ जा रहा है ठीक है हला कि आप left to right भी चलेंगे तो कोई फरक पड़ेगा नहीं आदत बना लिजे left to right चलने का कोई फरक पड़ेगा नहीं माज आ आया मजा मजा या क्या चलिए अगला question देखते हैं यह रहा question और यहाँ पर आपको देखेगा line bracket तो पहला importance तो इसी को देना है अरे line bracket को ही पहला importance देना है यह बात तो समझ चुके हैं बोड़मास में bracket में सबसे पहले हम line bracket को solve करेंगे उसके बाद छोटू वाले को उसके बाद कर ली बाले को उसके बाद box बाले को अच्छा उसको square भी बोलते हैं चलिए solve करते हैं तो अगर हम इसको पहले solve कर ले कोई फरक पड़ेगा नहीं हाला कि छोड़ देते हैं copy best मारेंगे 12-5 into into 6 plus curly bracket 3 plus 3 plus अब यह बाले को solve करेंगे 8-2 हो जागा 6 6 हो जागा ना 6 खेल ख प्लस आप इसको solve करेंगे ना क्योंकि curly bracket है तो क्या हो जागा 3 plus 6 हो जागा 9 9 हो गया 7 into 6 plus 9 हो जागा 15 15 यानि इसका result कितना है गा 105 काफी simple था काफी simple था लेकिन order of operation अगर आप समझ चुके हैं तो यह question कभी गलत ही नहीं होगा पहले किस प्रेंट करना है यह जाना जरूरी ह ठीक है यह जाना जरूरी है राइट चलिए आगे बढ़ते हैं next question बहुत important question है क्योंकि आपको यहाँ पर दिखेगा order का importance right क्या यहाँ प्रेकेट पहला चीज लाइन ब्रेकेट दिखिए अच्छा उसके अलावा क्या दिख रहा है अरे power दिखिए sir exponent and power concept आगे आच्छा उस से कोई confusion नहीं रहा होगा अगर आप order of operation जान रहे हैं तो गलत होगा ही नहीं चलिए solve कर लेते हैं solve कर लेते हैं देखिए अगर हम इसको solve करें तो 1 plus 6 होगा 7 7 plus अब देखिए इसको क्या करेंगे अब हम यहां से solve करेंगे left to right कैसे left to right अर्थात 14 को अगर हम 7 से divide करें तो result कि हो आएगा अब फिर यहां पर क्या है टू दिविज्वाइटू यानि रिजल्ट कितना आएगा टू बाइटू इक्वाल टू वन यानि यहां पर कितना है वान आया अच्छा बंद करेंगे इसको प्रसका अब यहां देखिए फाइड इंटू का स्कुम्इर है तो यह सब याद है न यह होगा पस खेल घ्रक कर लेका थे हैँ खटम कर दिए 2 आख से अब क्या काम करते हैं, सिंपल सा काम है, हो गया सब कुछ, तो यहां पर सिंपल कर लेते हैं, 7 प्लस 1 हो जाएगा, 8, ओके, प्लस का, प्लस का, यहां देखिए, यह है आपका, यह बंद करना खुल गया थे, 5 इंटू 4 होगा, 20, 20 प्लस 2, that is 22, 22, इंटू, 1 बाइ 2, तो यहां भी गलती होगा ही नहीं, कभी भी गलती नहीं होगा, ठीक है, तो order operation है important, इसको लोग ध्यान रखेंगे, चलिए, आग यह question, धमाकेदार question है, ठीक है, दिल खुछ हो जाएगा, इस question को solve करके, चलिए, लगाईए अपना अपना दिमाग, वीडियो पॉज कीजिए, और दिम left to right चलना है, कभी गलती नहीं होगा, लेकिन इस question को देखिए, क्या होने वाला है, कुछ नहीं किया गया है, simple इसको हम उलट दिये हैं, क्या किये हैं, उलट दिये हैं, इसको हम बस interchange कर दिये हैं, क्या हुआ है, यहाँ देखिएगा, यह है आपका two, पहले दो काम, bracket point solve करना होता है, तो यह हो जागा three, one plus two three, okay, divisible by six, हम चलेंगे left to right, क्या चलने वाले हैं, left to right, okay, तो अगर हम left to right चलें, तो क्या result change होगा, क्या result change होगा, आप जानते हैं, कि सर पहले division, बाद मुल्टिप्लिकेशन, लेकिन हम बोलते हैं, नहीं, पहले left, फिर right चलना है, solve करके देख लिते हैं, दोनों तरीका से, क्या हमारा result change होता है, या नहीं होता है, मज आने वाला है, two into three or six, six को हम six divide करेंगे अर्था, six by six equal to one, यह हमने क्या किया, left to right चला है, अच्छा, according to board mass, अगर देखे इस चीज़ को, तो क्या होने वाला है, according to board mass, देखे अगर तो क्या होन देखे हैं, पहले divide करेंगे, तो क्या होने वाला देखेगा, यह तो आपका two into three है, divide करेंगे तो यहां से कटेगा दो बार में, परे इसको दो कटेगा, तो result कितना हैगा, one, तो क्या कोई change हो गया, अरे कोई change होगा, क्या, दोनों जगा आपका answer क्या है, one one है, दोनों जगा आगे बढ़ते हैं, तो यह सब कुछ आपके लिए हो चुका है, clear, I don't think कोई भी problem होगा, ठीक है, कोई भी problem होगा, चलिए, तो यहां तक में हुआ आपका सारा problem discussed, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो please वीडियो को like कर देंगे, और channel subscribe कर देंगे, मिलते रहेंगे ऐसे ही interesting और complete concept वाले वीडियो से, ताकि आपको कभी भी किसी भी part में कोई confusion ना रहे, thanks for watching, मिलते हैं अगले वीडियो में, सबते के लिए, जै हिंद, take care, God bless you all.